नमस्कार दोस्तों, फुटबॉल फ़ैन में आप सबका स्वागत है। सबसे पहले तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना यार, क्योंकि आज से ये समझ लो कि आज से इस चैनल पे मैं स्टार्टिंग कर रहा हूँ वीडियोस की, रियल वीडियोस की। क्योंकि अब पहले आपने देखा कि मैं ट्रेनिंग सेशंस की वीडियोस डालता था, लेकिन अब मैं कुछ न्यूज़ की वीडियोस डालूँगा Indian Football से रिलेटेड। सबसे पहले तो छोटी छोटी सी बात कर लेते हैं, डिस्कशन कर लेते हैं थोड़ा सा Oman और UAE वाले मैच का। दोस्तों, Oman वाले मैच में हमने देखा कि हमारे जो हेड कोच हैं, हमारे मैनेजर सर इगोर स्टीमैच, उन्होंने हमारे बहुत सारे युवाओं को मौके दिए खेलने। सबसे पहले तो मैं बात करना चाहता हूँ उनके पासिंग गेम की, जो सोचते हैं कि हम पासिंग गेम खेल लेंगे। तो मैं उनसे बोलना चाहता हूँ कि सर, हम पासिंग गेम नहीं खेल सकते। हमारे जो प्लेयर हैं ना, वो अभी इतने अच्छे नहीं हैं कि हम बड़ी टीमों के खिलाफ पासिंग गेम कर सकें। दोस्तों, हमने पिछले दोनों मैचेस से हमने देखते आ रहे हैं कि हम ट्राई कर रहे हैं भाई पासिंग गेम खेलना, पासिंग गेम खेलना, पासिंग गेम के चक्कर में बहन चो छः जीरो से हार गए हम, ठीक है। तो पासिंग गेम को छोड़ दो यार, भगवान के लिए हमारी जो नेशनल टीम है उस पर थोड़ा सा थोड़ा सा रहम कर लो। मैं इगोर स्टीमैच से हाथ जोड़ कर बोलना चाहता हूँ भाई, स्टीफन कॉन्स्टेंटाइन जो पिछला वाला हमारा मैनेजर था, उसकी उसके जब वो था, आप हाईलाइट देख लेना मैच की। मैं आप UAE के ख़िलाफ़ ही हाईलाइट देखना। सबसे पहले Asian AFC ASIAN CUP 2019 में जब हम UAE के ख़िलाफ़ खेल रहे थे, तो उस वक्त हमारी जो टीम इंडिया थी वो डोमिनेट कर रही थी। उसने बहुत सारे अटैक्स बनाए थे और सच कहूँ तो बस हम अनलक्की थे उस दिन कि हम गोल स्कोर नहीं कर पाए और दो जीरो से हार गए। लेकिन आप ये वाला UAE का मैच देखोगे ना तो आप सर पीट पीट के मर जाओगे। और मैंने तो यार सही बताऊँ तो चार जीरो जैसी स्कोर लाइन हुई, मैंने मैच छोड़ दिया था। उससे पहले मैं मैच के लिए इतना ज़्यादा एक्साइटमेंट था कि पूरा दिन तक मैं ये सोच रहा था कि टाइम इतना मंदा क्यों चल रहा है, जल्दी से मैच स्टार्ट हो। लेकिन जैसे ही मैच स्टार्ट हुआ सारा मूड ख़राब हो गया। लेकिन भाई उसको छोड़ देते हैं, चलो थोड़ी देर के लिए। अब सोचते हैं कि आगे क्या होगा, अब आगे फुट, Indian Football का क्या भविष्य है, क्या फ्यूचर है। तो भाई देखो, अभी तो आगे कोई मैच है नहीं, सिवाय तीन जून को मैच है कतर के खिलाफ वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स का। वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स की भी छोटी सी बात कर लेते हैं हम। भाई देखो, वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स में आप सबको पता चल गया होगा और यूट्यूब चैनल पे आप देखे आए होगे कि अब हमारा तो कोई चांस है नहीं क्वालिफाई करने का इस बार वर्ल्ड कप में। केवल एक जो मौका है हमारे पास ये है कि हम टेबल में तीसरे नंबर पर फिनिश करें और AFC ASIAN CUP में जो है क्वालिफाई कर लें डायरेक्टली, वरना उसके लिए भी qualifier खेलने पड़ेंगे। और बहन चो फिर वहाँ पे जाके अगर एक दो मैच हार गए तो qualifier भी, ASIAN CUP भी भूल जाओ, वर्ल्ड कप तो छोड़ो, दूर की बात है। तो भैया सुनो मेरी बात, अब ऐसा है कि हमको जो है सबसे पहले तो एज अ फ़ैन हमको क्या करना है भाई, हम फ़ैन हैं, हम क्या कर सकते हैं, हम सपोर्ट कर सकते हैं। तो भाई देखो सपोर्ट करना तो छोड़ो मत, ठीक है, सपोर्ट करो। और देखो दो जो फ्रेंडली हुए ना, उनमें मुझे एक बहुत बड़ी पॉजिटिव चीज़ दिखी। वो पॉजिटिव चीज़ क्या थी? वो पॉजिटिव चीज़ थी हमारे जो नेशनल टीम के दो तीन यंगस्टर हैं, जैसे कि अपुया है और सुरेश, ठीक है, ये दोनों मुझे बहुत अच्छे लगे। मतलब इनकी कॉम्बिनेशन और इनकी मतलब पासिंग स्किल्स बहुत अच्छी थी, ठीक है। आगे जाके और ज़्यादा मैचेस मिलेंगे, बहुत इम्प्रूव कर सकते हैं दोनों। लेकिन सारी बात यार मैच की है, क्योंकि हमारे देखो हम ना हर साल ना, अगर वो 2019 की बात करूँ, 18 की बात करूँ, 17 की बात करूँ, तो हम ऐसा लगता है कि एवरेज सात आठ मैच खेलते हैं पूरे साल में, ठीक है। तो और उसमें से भी हम पाँच छः हार जाते हैं, ठीक। हमारी दो अंडर सेवनटीन की टीम देखो भाई, जो आज से चार वर्ल्ड कप खेल चुकी थी 2017 में अंडर सेवनटीन टीम, आज वो अंडर सेवनटीन टीम के प्लेयर आधे कहाँ गए ये पता नहीं है, और बस केवल दो तीन प्लेयर हैं जो बहुत अच्छा कर रहे हैं, जैसे अभी मैंने बताया अपुया और सुरेश, ठीक है, और चांगटे, ठीक है, वो भी अच्छा खेलता है, हालांकि उसका भी फॉर्म ठीक नहीं चल रहा। अब बात यह है कि यार इम्प्रूव कैसे करेंगे भाई, इम्प्रूव करने के लिए ना मैच खेलने पड़ेंगे ज़्यादा। अगर हम ज़्यादा मैचेस नहीं खिलाएंगे ना अपनी टीम, नेशनल टीम को, तो हम कभी भी इम्प्रूव नहीं करेंगे। ये क्या है, पाँच महीने हो गए यार, आधी साल निकलने वाली है, ठीक है, और जून में अगला मैच है, यानी कि पूरी ऑलमोस्ट आधी साल निकल ही गई, और हमने केवल कितने मैच खेले अब तक? दो मैच खेले हैं। अब दूस जो अगला मैच है, तीसरा मैच होगा वो जून में जाके होगा। भाई ऐसे कैसे इम्प्रूव कर लोगे? मतलब अब दो मैच खेल लिए, अब दो तीन महीने का गैप है बीच में भी, फिर उसमें जाके सुस्त हो जाएंगे प्लेयर दो तीन महीने के गैप में। यार कंटिन्यूसली अगर मान लो, मैं ये नहीं कह रहा कि आप महीने में पाँच छः मैच करवाओ, अगर महीने में यार दो मैच भी मिल जाते हैं ना नेशनल टीम को खेलने के लिए, भले ही अपने से अपनी जैसी रैंकिंग वाली टीम से मिल जाए, कोई सौ नंबर की हो या कोई एक सौ एक की हो या नाइन्टी एट, ज़रूरी नहीं है कि हम फिफ्टी वाली या सिक्सटी सेवन या सेवेंटी फाइव या एट्टी टू ऐसी रैंक वाली से खेलेंगे, थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है। भले कैस कैसी भी टीम के साथ मैच खेलने को मिल जाए ना, खेलो यार। भले ही डेढ़ सौ वाली रैंकिंग के साथ भी हमें मैच मिल रहा ना, तो वहाँ पे भी हम इम्प्रूव कर सकते हैं। कैसे? हम अपने यंगस्टर को भेज सकते हैं, जैसे हमने यंगस्टर को इम्प्रूव करने का मौका दिया इन दोनों फ्रेंडलीज। हमने UAE के खिलाफ हमने यंगस्टर उतार दिए, वहाँ पे उन्होंने UAE ने उनको धो दिया, छः जीरो से हरा दिया यार। मतलब इतना शर्म आ रही है। और नीचे देखो यार, उसके फेसबुक के फ़ैन पेजेस पे जाके देखो, वहाँ पे नीचे अफ्रीकन्स, बांग्लादेशी, पाकिस्तानी, पता नहीं कौन मजाक उड़ाए जा रहे हैं कि छः जीरो से हार के, छः जीरो से। उन भैंचो तुमको अपनी तो अपनी फुटबॉल टीम तो सुधारी नहीं जा रही, साले हमारी बकचोदी पेलते हैं आके। खैर छोड़ो यार, उस बात पे मैं जाना चाहता हूँ। देखो यार, अगर हमको आगे Indian Football को आने वाले इस वाले वर्ल्ड कप में तो खैर हम क्वालिफाई करेंगे नहीं, जो 2017 वाला वर्ल्ड 27 वाला वर्ल्ड कप है, अगर हमें उसमें क्वालिफाई करना है ना, तो एक बात याद रखना कि हमें अपने जो यूथ है उसको ज़्यादा से ज़्यादा मैच देने पड़ेंगे। हमें आईएसएल का जो स्ट्रक्चर है उसको सुधारना पड़ेगा, ठीक है। और हमें बेसिकली करना क्या है कि आईएसएल में हमें पाँच टीम और बढ़ानी है, अभी ग्यारह टीम है, पाँच टीम और बढ़ाओ मिनिमम, यानी कि सोलह टीम मिनिमम होनी चाहिए यार आईएसएल के अंदर। और फोर प्लस वन का जो रूल है इस साल से लागू हो जाएगा, वो बहुत ही अच्छी चीज़ हो गई हमारे Indian Football में। और इससे ज़रूर आप देखेंगे कि फ्यूचर में इससे ज़रूर इम्प्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगी इस रूल की वजह से। अगर पाँच टीम और हो जाती हैं तो और ज़्यादा यंगस्टर को मौका मिलेगा और और ज़्यादा मैचेस खेलने को मिलेंगे टीमों को, जिससे डेफिनेटली हमारी इम्प्रूवमेंट होगी। मैं आपको गारंटी देता हूँ, अगर हम आईएसएल में मिनिमम सोलह टीम के साथ खेलते हैं ना, तो हम आने वाले दो तीन साल में बहुत ही अच्छा इम्प्रूवमेंट देख सकते हैं। और रही बात नेशनल टीम की, तो भाई नेशनल टीम को तो जैसा मैंने अभी बताया कि कम से कम ज़्यादा से ज़्यादा मैच देने पड़ेंगे। अगर हम चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी क्वालिफाई करें FIFA WORLD CUP के लिए, तो जितने हो सके उनको मैच देना पड़ेगा। अभी क्या है, अभी हमें मैच ही नहीं मिलते हैं, पता नहीं क्या कर रहा है यार। मैच छोड़ भाई सब, यहाँ तो कोई चैनल ही नहीं मिल रहा जो फुटबॉल मैच दिखा दे, ठीक है। वो एंड मोमेंट पे आके पता चलता है कि यूरो स्पोर्ट कर रहा है, और फिर यूरो स्पोर्ट की बत्ती गुल हो जाती है, फिर UAE वाला मैच आता है। यार वो लोग एडवर्टाइज ही नहीं करते बहन मतलब इंडिया और UAE का मैच हो रहा है, कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं आएगा। अभी पेटीएम सीरीज चल गई ना, अभी दो महीने पहले एडवर्टाइजमेंट आनी शुरू हो जाएँगे, इंडिया वर्सेस फलाना ढिकना, और आके मैच देख लो। और दुनिया भर के बम्बन बम्बन पता नहीं यार कौन कौन सेलिब्रिटी आके ऐसे एडवर्टाइजमेंट में आ जाते हैं क्रिकेट। यार मुझे ना क्रिकेट बकवास गेम लगता है, मतलब अट्ठा आठ टीम कुल क्रिकेट खेलती है, जिनमें से पांच तकड़ी टीम है और उनमें से एक इंडिया है जो सारी सीरीज़ को जीतती रहती है बस, ठीक है। तो यार छोड़ भाई, क्रिकेट की बात नहीं करना चाहता ज़्यादा, बस ये कहना चाहता हूँ कि यार इम्प्रूवमेंट करनी है ना तो फ़ैन बेस भी होना चाहिए, जो कि हम और आप मिलकर बढ़ाएंगे ही, ठीक है। अपने जो दोस्त हैं उनको यार थोड़ा सा और ज़्यादा बोलो कि थोड़ा फुटबॉल देखना शुरू करें। और दूसरी चीज़ ये है कि बस यार ये थोड़ा ए I F F पे थोड़ा दबाव बना के रख, दबाव बनाते रहा करो यार उनकी, उसको, उसके लिए ट्वीट करते रहा करो कि वो हम मैच देखना चाहते हैं, ठीक है। तो बहुत अच्छा लगा आपके दबाव की वजह से ही ब्रॉडकास्ट हुआ वो दोनों फ्रेंडलीज मैच। अगर हम वहाँ पर ट्वीट नहीं करते या कुछ प्रेशर नहीं बनाते तो हो सकता था कि वो हमें मैच देखने को ही ना मिलते। तो यार अभी देखो दो महीने तक तो अभी कोई मैच है नहीं यार, ठीक है। तो कतर के खिलाफ वर्ल्ड कप qualifier मैच है, उसमें हमको चाहिए यार थोड़ा सा स्ट्रेटजी अपनानी पड़ेगी, थोड़ी स्टीफन कॉन्स्टाइन वाली स्ट्रेटजी यूज़ करनी पड़ेगी, तभी हम उस मैच में कुछ अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। वरना अगर हम पासिंग की रंडी रोना रोएँगे ना तो बहनचोद दस ज़ीरो से हारेंगे इस बार, गारंटी से कह रहा हूँ आपको। पिछली बार हमारी किस्मत अच्छी थी, हम बहुत तालियाँ बजा रहे थे ऐसे करके करके कि कतर के खिलाफ हमने ड्रॉ खेल दिया, पूरी दुनिया को मतलब पूरी दुनिया में हल्ला मचा दिया इंडियंस ने कि कतर के खिलाफ हमने ड्रॉ खेल लिया, अब देखो हम आ रहे हैं वर्ल्ड कप खेलने के लिए। अगला क्या हुआ बाद में, वो बांग्लादेश से ड्रॉ हुआ, अफ़गानिस्तान से ड्रॉ हुआ। क्या मतलब यार हद है, मतलब बांग्लादेश और अफ़गानिस्तान से कौन ड्रॉ करता है बहन चो, है इतनी छोटी सी टीमों से यार। वो उनकी रैंकिंग तो देखो डेढ़ सौ में और एक सौ सत्तर की रैंकिंग में पड़े हुए हैं दोनों टीमें, और हम उनसे ड्रॉ खेल रहे हैं यार। हम यार हम उनसे बहुत आगे हैं। आप, आप ये सोचो UAE हमसे केवल तीस रैंक आगे है, तीस रैंक आगे मतलब है तो ज़्यादा ही, पर तीस रैंक आगे होने के बाद उसने हमें छः जीरो से हरा दिया, और हम इन अफ़गानिस्तान और बांग्लादेश जैसी टीमों से चालीस पचास रैंक आगे, तब भी हमने उनके खिलाफ ड्रॉ खेला और ना ही हम इतना गेम में डोमिनेट कर पाए। तो यार पता नहीं हम क्या कर रहे हैं। हमारा कोच है उस यार मैं कह रहा हूँ ये लहसन कोच है, इससे बढ़िया कोच तो आईएसएल में है भाई। अगर उनको हमारी मैन उनको बना दिया जाए ना इंडियन नेशनल टीम का कोच, तो गारंटी से बोल रहा हूँ वो बहुत अच्छा प्रदर्शन कर करवा सकते हैं और हमारी जो नेशनल टीम है वो ज़रूर इम्प्रूव होगी। बस इतना ही कहना चाहूँगा भाई, बस चैनल के साथ बने रहना, ठीक है। अभी थोड़ी सी दिक्कत होएगी कि अभी क्योंकि स्टार्टिंग है, वॉइस कट रही होगी थोड़ी सी, मेरे पास प्रॉपर माइक वगैरह नहीं है, लेकिन आन फ्यूचर में, अभी फ्यूचर में मैं मतलब माइक वाइक लेके आऊँगा एक दो दिन में फ्यूचर में क्या, तो सब कुछ इम्प्रूव होता रहेगा। बस आप सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। Thank you so much.